Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस ट्यूटोरियल में हम password cracking के बारे में पढ़ेंगे। तो आ, सबसे पहले तो इस ट्यूटोरियल में हम क्या-क्या देखेंगे, हम सबसे पहले देखेंगे तो password cracking क्या होता है, एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसे क्रिएट किया जाता है कि कुछ छः techniques देखेंगे password cracking की और कुछ कॉमन टूल्स देखेंगे। तो ये वाला पूरा टॉपिक है वो दो पार्ट्स में होने वाला है, ठीक है। तो आ, सबसे पहले तो password cracking क्या होता है। Password cracking का मतलब नाम से ही पता लग रहा है कि किसी भी पासवर्ड को क्रैक कर लेना, है ना। आ, कोई पासवर्ड आपको नहीं पता है और आप कैसे तो भी करके उसको गेस कर लो या किसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करके आप उस पासवर्ड को आ, उस वेबसाइट में लॉगिन कर लो, पासवर्ड को हैक कर लो, वो password cracking के टर्म में आता है। तो password cracking में दो चीज़ें होती है। कौन-कौन सी दो चीज़ें होती है? सबसे पहली चीज़ जो होती है कि कोई भी अटैकर, ठीक है, आपके पा, आपका पासवर्ड गेस कर ले, वेरियस password cracking technique की हेल्प से आपका पासवर्ड क्रैक कर दे। और सेकंड क्या होता है कि मान लो आ, आम, आप खुद, है ना, आप खुद आप, आ, आपकी वेबसाइट का, किसी वेबसाइट का पासवर्ड भूल गए हो और आप पासवर्ड पूरी तरीके से भूल गए हो, रिकवर भी नहीं कर पा रहे हो, और आप किसी एप्लीकेशन का या किसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करके उस पासवर्ड को क्रैक करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो भी password cracking के टर्म में आता है। तो ये सेकंड जो चीज़ होती है, ठीक है, जो सेकंड चीज़ होती है वो एक्चुअली लीगल है, क्योंकि आपके इंटेंशन गलत नहीं है, आप सिर्फ अपना अकाउंट ही उसमें रिकवर करने की कोशिश कर रहे हो। बट पहली जो password cracking है वो इलीगल होती है, क्योंकि अटैकर का मेन इंटेंशन क्या होता है कि आपको वो हार्म पहुंचाए। तो अपन फॉर्मल सिंपल सी डेफिनेशन समझते हैं। तो password cracking is a process of using an application program. मतलब password cracking में हम क्या करते हैं, किसी सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन प्रोग्राम का यूज़ करके किसी अननोन और फॉरगॉटन पासवर्ड को क्रैक करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, किसी भी कंप्यूटर के या किसी वेबसाइट के या किसी भी नेटवर्क रिसोर्स के पासवर्ड को। अब the thing is कि अगर अटैकर पा, आपके password cracking करने में सक्सेसफुल हो जाता है तो वो क्या करता है, आपकी वेबसाइट का अनऑथराइज एक्सेस ले सकता है। आपकी ये वेबसाइट हो गई, मे बी ये आपकी बैंक की वेबसाइट हो, मान लो कि ये बैंक का लॉगिन आईडी और पासवर्ड उसको पता लग जाता है, तो वो आपके बैंक अकाउंट से अनऑथराइज ट्रांजैक्शन कर सकता है। अनऑथराइज मतलब वो उस रिसोर्स को, उस चीज़ को या वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए सही यूज़र नहीं है, बट फिर भी वो उसको यूज़ कर रहा है, तो उसको बोलते हैं अनऑथराइज तरीके से वो उसको यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो जैसे ही अटैकर को आपका पासवर्ड मिल जाता है तो वो बहुत सारी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कर सकता है, जैसे कि आपके बैंक क्रेडेंशियल को चुरा लेगा, ठीक है, और आपकी किसी भी इंफॉर्मेशन को, पर्सनल इंफॉर्मेशन को आम, कोई भी फ्रॉड करने के लिए यूज़ कर सकता है, या आइडेंटिटी थेफ्ट, आपकी आइडेंटिटी को किसी फ्रॉड को यूज़, फ्रॉड करने के लिए यूज़ कर सकता है। ये सब कमिट फ्रॉड और आइडेंटिटी थेफ्ट की हमने डिटेल में पुराने लेक्चर्स में पढ़े हैं।
अब द नेक्स्ट थिंग इज़ कि किसी भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को कैसे सेट किया जाए। तो हमें कोई भी पासवर्ड को सेट करने के लिए कुछ रूल्स याद में रखने चाहिए ताकि आपका पासवर्ड क्रैक ना हो सके। सबसे पहले तो एटलीस्ट बारह कैरेक्टर का लॉन्ग पासवर्ड सेलेक्ट करो। भले ही वेबसाइट में कितना भी फ्लेक्सिबिलिटी हो, लेकिन कम से कम बारह कैरेक्टर्स तो रखो ही सही। और कम लेटर्स और स्पेशल कैरेक्टर्स को कंबाइन करके पासवर्ड बनाओ। लेटर मतलब क्या होता है? ए बी सी डी और स्पेशल कैरेक्टर्स मतलब क्या होता है? जैसे कि अल्फ़ा डॉलर साइन हो गया, एट द रेट हो गया, कॉमा हो गया, सब स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं। उसके बाद यूनिक पासवर्ड यूज़ करो डिफरेंट वेबसाइट के। लोगों की आदत क्या होती है कि अगर वो हर वेबसाइट में सेम पासवर्ड यूज़ करने की कोशिश करते हैं, इससे क्या होता है कि अगर अटैकर को एक वेबसाइट का एक्सेस मिल गया तो वो ट्राई कर सकता है कि मान लो कि उसको आपकी कैसे करके फेसबुक का एक्सेस मिल गया तो वो ट्राई कर सकता है कि आ, वो आपके बैंक की वेबसाइट पे उस पासवर्ड से लॉगिन करने का ट्राई कर सकता है और वो सक्सेसफुल हो भी सकती है, ठीक है। उसके बाद कुछ password cracking techniques के बारे में पढ़ेंगे। तो जो अटैकर है वो बहुत सारी techniques का यूज़ करके पासवर्ड को क्रैक कर सकता है, ठीक है। जैसे कि वो क्या कर सकता है कि जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड का पॉपअप होता है उसमें रैंडमली कुछ वर्ड डाले और आपके पासवर्ड को गेस करने की कोशिश करे, या तो किसी एल्गोरिदम का यूज़ करके, एल्गोरिदम मतलब सेट प्रोग्राम्स, प्रो, किसी भी सॉफ्टवेयर का यूज़ करके पासवर्ड को क्रैक करने की कोशिश करे, ठीक है। ये सब पॉसिबिलिटी हो सकती है। अब ये techniques को हम डिटेल में पढ़ते हैं, तो वो छः techniques है, उसमें से दो टेक्निक मैं इस लेक्चर में कवर करूँगी, बाकी के चार हम अगले लेक्चर में देखेंगे। सबसे पहली टेक्निक होती है ब्रूट फोर्स अटैक, ठीक है। इसमें क्या करते हैं कि जो अटैकर है वो आपके वेबसाइट में सारे पॉसिबल कैरेक्टर को इनपुट करता जाता है, ठीक है। वो रैंडमली जितने भी पॉसिबल कैरेक्टर है उसको देता जाता है। और मतलब मान लो कि अटैकर आया, उसने आपकी वेबसाइट में कुछ तो भी कुछ तो भी वो डालने लग गया, उसके मन में जो आ रहा है वो वो डालने डाले जा रहा है, ठीक है। तो ये बेसिकली हिट और मिस मेथड होती है। इसमें अटैकर क्या करता है, systematically check all possible character, जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं किसी भी कैरेक्टर के वो सब वो डालने लग जाता है, है ना। और बेसिकली क्या होता है कि पासवर्ड, जो हम पासवर्ड डालते हैं वेबसाइट्स में, वो स्टोर किसके फॉर्म में होता है, हैश के फॉर्म में होता है। मतलब एक पासवर्ड सबसे पहले तो हैश में कन्वर्ट होता है और फिर वो स्टोर होता है, ठीक है। तो बेसिकली अटैकर क्या करता है कि सारे पॉसिबल कैरेक्टर्स को डाल के हैश को क्रैक करने की कोशिश करता है, ठीक है। और अ, अगर वो इसमें सक्सेसफुल हो जाता है तो वो पासवर्ड को क्रैक कर कर लेता है।
अब इसमें क्या है कि जो ब्रूट फोर्स अटैक है, इसमें अटैकर क्या कर रहा है, हर पॉसिबल कॉम्बिनेशन इनपुट करने की कोशिश कर रहा है। अब पासवर्ड यू आठ आठ कैरेक्टर्स का भी हो सकता है। अगर मान लो कि वो पासवर्ड छः डिजिट छः डिजिट्स का है, ठीक है, अगर पासवर्ड छः डिजिट का है तो उसको क्रैक करना इजी होगा क्योंकि छः डिजिट से पॉसिबल कैरेक्टर्स कम आ, कम होते हैं। अगर वो आठ डिजिट का है तो इसको क्रैक करना मुश्किल होगा। तो कोई आ, है ना, जैसे जैसे कैरेक्टर की लेंथ बढ़ती जाती है वैसे ही पासवर्ड को क्रैक करना और मुश्किल होता जाता है। तो the success of brute force attack depends on the length of the password, ठीक है। तो attacker can try every single combination of letter, number and punctuation to generate a password, ठीक है। अगर पासवर्ड लॉन्ग होगा तो ये टेक्निक को मोर टाइम लगेगा। और बेसिकली क्या होता है ना कि आ, कोई भी अटैकर हाथ से मैन्युअली पासवर्ड नहीं डालता है, ऑलरेडी अवेलेबल सॉफ्टवेयर है, वो सॉफ्टवेयर क्या करते हैं कि आ, कितने भी कैरेक्टर का हर सॉफ्टवेयर की हेल्प से आ, ये क्रैकिंग होती है, ठीक है। तो आ, ये हमने पढ़ा है ना, ये इजी था बहुत। अब नेक्स्ट है डिक्शनरी अटैक। अब इस डिक्शनरी अटैक में वर्ड आ गया डिक्शनरी। अब इसमें क्या करता है अटैकर, डिक्शनरी के सारे words line by line input करने की कोशिश करता है। अ, जो भी एक डिक्शनरी का रेफरेंस ले लेता है और लाइन बाय लाइन सिस्टमेटिकली सारे डिक्शनरी के वर्ड्स डालने की कोशिश करता है। अब ये मेथड इसलिए सक्सेसफुल है कि जनरल यूज़र, हमारे जैसे यूज़र्स क्या करते हैं, कॉमन पासवर्ड रख रखते हैं, वो ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उनको पता है कि यार अगर डाल के भूल गया तो, तो वो कॉमन डिक्शनरी वर्ड्स का यूज़ करते हैं। तो इसलिए भी ये मेथड सक्सेसफुल हो जाती है। तो कभी भी याद रखना डिक्शनरी वर्ड्स का यूज़ मत करना, क्या पता कोई डिक्शनरी अटैक टेक्निक का यूज़ करके आपका पासवर्ड क्रैक करने की कोशिश कर रहा हो। तो in this method the hacker systematically enter every word in the dictionary to crack the password, है ना। और ये मेथड इसलिए सक्सेसफुल होती है क्योंकि यूजर्स कॉमन पासवर्ड यूज़ करना प्रेफर करते हैं। तो ये थी दो टेक्निक, हम आगे आने वाले वीडियो में बाकी की टेक्निक्स के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.